Hello and welcome friends, एक बार फिर स्वागत है आपका मेरे YouTube Channel में। दोस्तों पिछले वीडियो में मैंने एक Oscillator Circuit बनाना सिखाया था, आप देख सकते हैं किस तरह से चलता था। इसमें one by one LEDs glow करती थी, ठीक है। ये Oscillator Circuit है जो ट्रांसिस्टर का यूज़ करके बनाया था। आज मैं एक और Oscillator Circuit बनाना सिखाऊंगा आपको, जिसमें हम यूज़ करेंगे रिले का। जी हाँ, केवल एक सिंगल रिले का यूज़ करके हम एक Oscillator Circuit बनाएंगे, ठीक है। रिले जो है हमारा ये 5 वोल्ट का है और रिले में 5 पिन्स होती है, आप देख सकते हैं, ठीक है। इसकी जो 5 पिन्स है उनका डिस्क्रिप्शन मैं यहाँ बता देता हूँ। देखिए सबसे पहले तो यहाँ पर आप जो ये दो पिन्स देख रहे हैं, ये दो पिन्स इसमें लगी हुई कॉइल की पिन्स है, ठीक है। और यहाँ जो बीच में एक पिन आप देख रहे हैं ये इसके पोल की पिन है, ठीक है। पोल जो नॉर्मली कनेक्टेड रहता है और ये वाली जो पिन है इसकी ओसी की है, ठीक है। और नॉर्मली कनेक्शन की पिन ये है। पोल नॉर्मली इससे कनेक्टेड रहता है जब ये ऑफ रहता है, ठीक है। तो ये इसकी 5 पिन, इसका डिस्क्रिप्शन आपको समझ में आ गया होगा। ओके, तो अब हमें क्या करना है, Capacitor लेना है। Capacitor मैं दिखा देता हूँ आपको क्या वैल्यू का। आप देख सकते हैं यहाँ पे 25 वोल्ट और 1000 माइक्रोफैराड्स का है। ओके, तो इसको यहाँ पर हम इस तरह से लगाएंगे। देखिए बड़ी वाली पिन प्लस है और छोटी वाली माइनस है, ठीक है। तो इसको कुछ इस प्रकार से लगाएंगे। रुकिए, ऐसा नहीं लगाना है, इसको पलट देते हैं। नेगेटिव को इस तरफ लगाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से लगाएंगे नेगेटिव को। देखिए मैंने नीचे की तरफ रखा है, तो पॉजिटिव वाली पिन्स वहाँ पे जाके उस कॉइल की पिन से कनेक्ट होगी और यहाँ पर ये नेगेटिव वाली इस एंड पर कनेक्ट होगी इस कॉइल के, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से इसको कनेक्ट कर देना है। पॉजिटिव नेगेटिव का ध्यान रखिएगा, अगर नहीं भी रखते हैं तो भी ऑसिलेटर तो काम कर जाएगा, पर जो LED लगी होगी वो ग्लो नहीं करेगी, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर हमने Capacitor को लगा दिया है। अब जो बीच वाली पिन आप देख रहे हैं ना, तो बीच वाली पिन के लिए क्या करेंगे, जो ये पॉजिटिव वाली पिन है ना, यही इसके पोल पे भी कनेक्ट कर देंगे, ये इस प्रकार से, ठीक है। चलिए अब जल्दी से इसके ऊपर सोल्डर कर लेते हैं, उसके बाद मैं इस वीडियो को आगे बढ़ाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो है सोल्डरिंग मशीन की, सोल्डरिंग आयरन की मदद से इसको सोल्डर कर लेंगे अच्छी तरह से, ठीक है। दोस्तों पिछला वीडियो आपने देखा होगा ऑसिलेटर के ऊपर, जिस पर हमने एनपीएन ट्रांसिस्टर का यूज़ करके Oscillator Circuit बनाया था। अगर नहीं देखा है तो वो ज़रूर देख लीजिएगा। उसके अगले पार्ट में हमने जो है LED चेज़र बनाया था, जिसमें 3 ट्रांसिस्टर्स का यूज़ किया था और one by one LED glow हो रही थी, ठीक है। तो आज हम केवल सिंगल LED को जो है ऑसिलेट करने के लिए सर्किट बना रहे हैं, जो कि बहुत ही सिंपल है, रिले बेस्ड ऑसिलेटर हम बना रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो नेगेटिव है Capacitor का, वहाँ पर LED का नेगेटिव भी कनेक्ट कर देंगे कॉइल के उस एंड पर, ठीक है। तो ये जो LED है इसको मैं यहाँ पर कनेक्ट कर देता हूँ नेगेटिव एंड को, ठीक है। जहाँ पर Capacitor का नेगेटिव कनेक्ट किया वहाँ पर हम इस LED का भी नेगेटिव कनेक्ट कर देंगे। सोल्डरिंग आयरन से हम इसको सोल्डर कर देते हैं और फिर वीडियो को आगे बढ़ाते हैं।
तो इसमें क्या होगा, बेसिकली कोई भी जो LED लगी होगी वो ऑसिलेट होगी, ठीक है। ये काम कैसे करता है बता देता हूँ। जैसे हम इसको पावर देते हैं ना, तो पावर देने से क्या होता है कि इसे जो है ऑन हो जाती है relay, और जैसे ही ऑन होती है वो डिस्कनेक्ट हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि ऑन कंडीशन से कनेक्ट हो जाएगा पोल, तो वो डिस्कनेक्ट हो जाएगी नॉर्मली, ठीक है। बताता हूँ मैं आगे कैसे काम करता है, ठीक है। फ़िलहाल हमने ये LED इधर जो है capacitor के नेगेटिव टर्मिनल पर सोल्डर कर दी है, और इसके बाद जो है हम एक resistor लेंगे और resistor को हम जो है इस LED को पॉजिटिव भी देना रहेगा हमें, तो एक resistor लेंगे और resistor की मदद से इस LED को पॉजिटिव हम देंगे। तो ये हमने एक resistor लिया, resistor का वैल्यू 100 ओम है, ठीक है। बहुत ही कम वैल्यू का resistor है क्योंकि ओवरऑल हमारा circuit भी बहुत ही कम वोल्टेज पे चलेगा। केवल 3.7 वोल्ट की लिथियम आयन battery पर हम इसको पावर अप करेंगे। तो इसको हम यहाँ पर कनेक्ट कर देते हैं। अच्छा, अगर हमें इसकी ब्लिंकिंग की स्पीड को स्लो करना है तो इसके capacitor की वैल्यू को बढ़ा देंगे। अभी 1000 माइक्रोफैराड लिया है, अगर 2000 माइक्रोफैराड लेंगे तो स्पीड और स्लो हो जाएगी, ठीक है। तो ये जो resistor है इसका दूसरा एंड जो है हम ओसी से कनेक्ट करेंगे, ठीक है। नॉर्मली ऑन जो होता है, जब जैसे ही ऑन होगा तो ऑन होने पर जहाँ कनेक्ट होता है हमारा पोल, वहाँ पर हम इस resistor को कनेक्ट कर देंगे। अब एक वायर लेंगे, हमने ब्लैक कलर का वायर लिया, इससे हम नेगेटिव टर्मिनल जो capacitor का नेगेटिव था उसे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है, इस प्रकार से। और जो पॉजिटिव है रेड वाला वायर, उसे हम कनेक्ट करेंगे जो एनसी होता है इस relay का उससे, जो बचा हुआ एंड है ना यहाँ पर, ठीक है। तो इससे क्या होगा, जैसे हम इसको पावर देंगे तो एनसी किससे कनेक्टेड है, पोल से, और पोल से क्या हो रहा है, पोल से जो सप्लाई है वो capacitor में जा रही है, ठीक है। तो जैसे capacitor चार्ज हो जाएगा, relay ऑन हो जाएगा, तो relay ऑन होते capacitor चार्ज हो जाएगा, और capacitor चार्ज होते जब तक चार्ज रहेगा वो उसको होल्ड करके रखेगा, और जैसे ही ऑफ होगा वो पूरा LED ऑफ हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से पूरा circuit वर्क करता है। देखिए पावर देकर मैं दिखा रहा हूँ, तो देखिए एक अच्छी सी आवाज़ इसके साथ आ रही है, जैसे कोई मशीन गन चल रही हो, और जो है आप फ्लैशिंग इसकी देख सकते हैं। मैं लाइट्स ऑफ कर देता हूँ आपके लिए ताकि आप, ताकि आप अच्छे से देख सकें। तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं मैंने लाइट्स ऑफ कर दी और आप इस LED की फ्लैशिंग देख सकते हैं, कितनी अच्छी फ्लैशिंग ये यहाँ पर कर रहा है, ठीक है। अगर आपको स्पीड इसकी स्लो करनी है तो इसमें capacitor की वैल्यू आप बढ़ा दीजिए, बहुत ही अच्छा ये यहाँ पर फ्लैशिंग करेगा, थोड़ा सा स्पीड स्लो हो जाएगा। ओके, वीडियो को एंड तक देखिए, मैं आपको इसे अलग-अलग कलर की एलईडीज लगाकर फ्लैशिंग बताऊंगा। वीडियो में आप कमेंट करके बता सकते हैं किस कलर की LED की फ्लैशिंग आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगी, ठीक है। कमेंट करके आप मुझे बताइए नेक्स्ट वीडियो किस चीज़ के ऊपर देखना चाहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर, रोबोटिक्स के ऊपर या फिर एंड्रॉयड मोबाइल ऐप बनाने के लिए, ठीक है। तो कमेंट करके मुझे बताइए अगला वीडियो किस चीज़ पे देखना चाहते हैं। Thank you very much, have a good day and love you all. Comment करके ज़रूर बताइएगा कौन सा कलर की LED आपको ज़्यादा अच्छी लगी। ये रेड वाली है, ये भी काफ़ी अच्छी यहाँ पर लग रही है। एक और LED मैं इसको लगा के बताता हूँ आपको ग्रीन कलर की, फिर बताइए किसकी कौन सा कलर आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। Thank you very much, have a good day and love you all.